उत्रप्रदेश विधानसभा चुनाब 2022 का रिजल्ट आ चुका है 403 सीटों पर हुए चुनाब पर BJP गठबंधन 270 सीटों से जीत चुका है इस जीत के बीच एक ऐसे कैंडिडेट का नाम चर्चा में आया है जिसने सरवाधिक अंतर से चुनाब जीतने का नया रिकॉर्ड बनाया जहां एक तरफ कुन्डा से राजा भाईया को इस बार महज 30,000 वोटों से जीत मिली है राजा भाईया की जीत का अंतर जहां घटा है वहीं सरवाधिक वोटों के अंतर से जीत का रिकॉर्ड बना चुके हैं सुनील शर्मा बीजेपी के टिकट से गाजियाबाद के साहिबाबाद से उतरने वाले सुनील शर्मा दो लाख 14,000 से भी ज्यादा वोटों के अंतर से जीते हैं उनके खिलाफ खड़े हुए सपा प्रत्याशी अमरपाल शर्मा को 1,08,047 वोट मिले हैं जबकि भाजबा प्रत्याशी को 3,00,000 से ज्यादा वोटों ने जीत तर्ज करवाई है आपको बता दे इस जीत को लेकर सुनील शर्मा ने यूपी की राजमीती में एक नया कीर्थी मान रच दिया है अपनी जीत कर श्रे साही बाबाद की जनता और कार्यकरताओं को उन्हों ने दिया है जीत के अंतर को जान लेने के बाद इस इतिहास को रच देने के बाद सुनील शर्मा ने कहा जनता ने मुझे आशिरवाद दिया है पार्टी के कार्यकरताओं ने बहुत महनत की है हमारी सरकारमें जो विकासके काम किये हैं इस वजह से लोगों ने हमारे नेत्रित्वपर भरोसा जताया और जट दिया शेत्र के कारेकरता नारा लगाया करते थे अब की बार दो लाक पार उस समय में सोचा करता था ये कैसे संभव है लेकिन ये कारेकरताओं की अटूत महनत और संकर्थ था जिसकी वजह से ये संभव हो पाया आपको बता दे इस बार राजा भाया जैसी जीत का अनुमान लगा कर वैठे से वैसी जीत उन्हीं मिल नहीं पाई है नेक्स्ट नाइन नीउस नेशन की रिपोर्ट